अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। जब भी हम एशिया की बात करते हैं, जब भी हम यूएस फोर्सेस की इन्वेजन की बात करते हैं, जब भी हम मिडल ईस्ट और एशिया की पॉलिटिक्स को देखते हैं, तो Afghanistan एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। याद रहे, ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है fpsc Descriptive Exam के करंट अफेयर सेक्शन का। उसके तीन टॉपिक्स हमने कवर कर लिए हैं, उसमें सीपेक था, कश्मीर था और यूएस Pakistan रिलेशंस थे। ये करंट अफेयर्स का लास्ट टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं fpsc Descriptive Exam के लिए, जो है Afghanistan Crisis। इसको हम हिस्टोरिकल लेंसेज से देखेंगे और आज तक पढ़ते आएंगे। मिसाल के तौर पे इसमें हम देखेंगे कि प्री 9/11 हिस्ट्री क्या रही है। प्री 9/11 में भी यूएसएसआर की इन्वेजन आती है और फिर उसके बाद जेनीवा अकॉर्ड आता है, फॉल ऑफ यूएसएसआर आता है, Taliban की पहली गवर्नमेंट आती है। और Post 9/11 में हम जे डब्ल्यू बुश का पीरियड पढ़ेंगे, बराक ओबामा का पीरियड पढ़ेंगे, बराक ओबामा के दो पीरियड से ना वो पढ़ेंगे, डोनाल्ड ट्रंप का एक कंप्लीट पीरियड पढ़ेंगे और बाइडन के अर्ली पीरियड को देखेंगे। इसको हम कहते हैं Post 9/11 और pre withdrawal of US forces. अच्छा, अगर हम post withdrawal of US forces की बात करें तो उसमें बाइडन का पीरियड आता है। तो इस कंप्लीट टॉपिक को हम अच्छे से पढ़ेंगे और Pakistan का क्या रोल है, Pakistan पे क्या इम्पैक्ट है और Pakistan की पॉलिसी क्या होनी चाहिए, ये सारे इस टॉपिक में आ जाते हैं। So let's go towards the topic. जी, तो ये जो Afghanistan का क्राइसिस है, this is not a recent crisis, ये फोर डिकेड से क्राइसिस चलता आता है। कभी उनके अपने इंटरनल इश्यूज होते हैं और कभी कोई और आकर उन पे इन्वेड कर देता है। तो जाहिर सी बात है, अगर Afghanistan में क्राइसिस होगा, Afghanistan Pakistan का पड़ोसी कंट्री है, they both are the neighbours, brotherlyhood neighbours, तो अगर वहां पे इम्पैक्ट है तो ऑब्वियसली वो इम्पैक्ट Pakistan पे आएगा। इस वजह से Pakistan के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इनको Afghanistan Crisis को एक अच्छी वेटेज दी, दी, दी जाती है। ठीक है जी, तो Taliban ने कंट्रोल किया था Afghanistan को प्री 9/11, जिसको हम कहते हैं Taliban 1.0, क्योंकि Taliban की अभी भी गवर्नमेंट आ गई है, इसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए Taliban की पहली गवर्नमेंट को Taliban 1.0 कहते हैं, आज की गवर्नमेंट को Taliban 2.0 कहते हैं। ठीक है जी, तो 9/11 के बाद जो का जो इशू है, तो यूएसएसआर ने बहुत, यूएस ने, सॉरी, यूएस ने बहुत सारे इश्यूज फेस किए हैं, कैजुअल्टीज फेस किए हैं और इकोनॉमिक लॉसेस फेस किए हैं। यूएस आया, सक्सेसफुली गवर्नमेंट को रिप्लेस किया, बट वो बहुत ज़्यादा फेल हो गया। It utterly failed to form the confident competitive government that may not be replaced by any undemocratic move. ठीक है जी, लेकिन वो हुआ। तो उसके बाद जब से Taliban ने कंट्रोल किया है Afghanistan को, बहुत सारे इशू हैं Afghanistan की आइडेंटिटी के इश्यूज हैं, Afghanistan में फंडामेंटल राइट्स के इश्यूज हैं, वुमेन एजुकेशन के इश्यूज हैं, वो हम आगे ज़रूर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, हम Afghanistan के क्राइसिस को थोड़ा अच्छे से समझने के लिए इनको दो हिस्सों में डिवाइड करते हैं ना। एक हमारा प्री 9/11 हिस्सा रहा है और एक हमारा रहा है Post 9/11 हिस्सा। तो ये हमें हेल्प करेंगे अच्छे तरीके से Afghanistan Crisis को समझने में। प्री 9/11 में अगर हम देखें तो कोल्ड वार के दौरान यूएस ने Afghanistan को इग्नोर किया था। क्यों इग्नोर किया था कि it is not an important country जिस पे यूएस को फोकस करना चाहिए, तो फोकस नहीं किया था। क्या अल्टरनेटिव अवेलेबल था Afghanistan के पास? Afghanistan move to USSR, आज का रशिया, पास्ट का यूएसएसआर, सोवियत यूनियन जिसको कहते थे, उसके पास उन्होंने मूव किया फॉर दी फाइनेंशियल हेल्प। अब जाहिर सी बात है उनके पास जैसे मूव किया तो यूएसएसआर का इन्फ्लुएंस भी Afghanistan में बढ़ गया। जैसे Afghanistan में इन्फ्लुएंस यूएसएसआर का बढ़ गया तो दे दे इन्वेडेड Afghanistan. जब उनके इंटरेस्ट फिल फुलफिल नहीं हो रहे थे, जो कंट्री आपकी हेल्प कर रहा है, जब उस कंट्री के इंटरेस्ट फुलफिल नहीं होंगे तो जाहिर सी बात है वो अपना इन्फ्लुएंस तो झाड़ेगा ना। तो उन्होंने इन्फ्लुएंस झाड़ा और क्या किया, यूएसएसआर ने इन्वेड किया Afghanistan को 1971 में। क्या हुआ कि जो Afghanistan के सिविलियंस थे ना, they started fighting against the USSR, और यूएसए ने सपोर्ट किया with the help of money and weapons, because अब Afghanistan यूएस के लिए इंपॉर्टेंट कंट्री बन चुका था। ठीक है जी, it is where the birth of Taliban begins. इधर से Taliban की बर्थ हुई थी, यूएस ने हेल्प किया था, सऊदीया ने हेल्प किया था, तो अब Taliban जो है ना उठे, Taliban बढ़ उठे। ठीक है जी, तो आखिरकार क्या हुआ, जेनेवा एकॉर्ड हुआ जिसको हम डिटेल में पढ़ते हैं। यूएसएसआर ने लीव किया Afghanistan को 1988 में, बट Taliban ने लीव नहीं किया। Taliban तो बन चुके थे, दे हैड टेकन बर्थ। तो पावर वैक्यूम जो था Afghanistan में वो पोस्ट यूएसएसआर विथड्रावल के बाद Taliban के पास आ गया। तो Taliban एक फोर्स डेवलप हो गई ना यूएस में, सॉरी Afghanistan में। Afghanistan की हिस्ट्री में जेनीवा एकॉर्ड का भी एक इंपॉर्टेंट रोल है। अब जेनीवा एकॉर्ड का क्या था, इसके फोर पार्टिसिपेंट्स थे। 1988 में हुआ था, फोर पार्टिसिपेंट थे USSR, Afghanistan, USA and Pakistan.
अब ये एग्रीमेंट इन फोर पार्टिसिपेंट्स के बीच में था। Pakistan ने एक इम्पॉर्टेंट रोल अदा किया बिकॉज Pakistan को सिक्योरिटी थ्रेट्स भी थे और Afghanistan में इशू था तो Pakistan में भी इशू था। तो इस जेनीवा एकॉर्ड के सिलसिले में यूएसएसआर ने इन्वेजन ख़त्म की या फ्री किया Afghanistan को, नंबर पहली बात। नंबर दूसरी बात, Pakistan और Afghanistan के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ कि यूएसएसआर की इन्वेजन की वजह से जो रिफ्यूजीज Pakistan में आएंगे वो वापस पीसफुली चले जाएंगे Afghanistan में। उसके साथ साथ एक एग्रीमेंट या अ टाइप ऑफ एग्रीमेंट Pakistan और सोवियत यूनियन के बीच में भी हुआ, बिकॉज Pakistan को खतरात लाहमल थे यूएसएसआर से। जब यूएसएसआर ने इन्वेड किया था Afghanistan को तो Pakistan was also active and an ally of USA. तो सोवियत की वजह से ऑब्वियसली Pakistan को खतरा था, तो ये भी एक सिक्योरिटी थ्रेट थी Pakistan के चले गए। तो जेनीवा एकॉर्ड की Afghanistan की हिस्ट्री में या Afghanistan Crisis को समझने के लिए, Pakistan में उसका इम्पैक्ट समझने के लिए एक बहुत बड़ी वैल्यू समझी जाती है। तो जेनीवा एकॉर्ड की डेट्स वगैरह कभी-कभी mcqs में पूछी जा सकती हैं, लेकिन जब भी आप Afghanistan की हिस्ट्री को डिस्कस करेंगे तो जेनीवा एकॉर्ड को ज़रूर डिस्कस करेंगे। एक और इम्पोर्टेंट पार्ट है समझने के लिए कि यूएसएसआर के फॉल से क्या इम्पैक्ट पड़ा था Afghanistan पे। सोवियत यूनियन ने विथड्रॉ कर लिया, विथड्रॉ कर लिया Afghanistan से, सोवियत यूनियन टूट भी गया 1991 में, तो एक वैक्यूम ऑफ गवर्नेंस क्रिएट हो गया Afghanistan में। उसको किसने फिल किया? Taliban ने फिल किया। प्रॉपरली Taliban ने 1996 में उसका कंट्रोल कर लिया था। तो ये तो Taliban, जिसको इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट कहा जाता है, इन्होंने कंट्रोल किया Afghanistan को फ्रॉम 1996 टू 2001। अच्छा, इसके दौरान ही, इनकी हुकूमत के दौरान ही यूएस के ट्रेड सेंटर पे अटैक हुआ, जिसका इनडायरेक्ट जो ब्लेम था वो अफगान Taliban पे था, क्योंकि उसामा बिन लादेन ने वो, अकॉर्डिंग टू यूएस, उसामा बिन लादेन ने वो अटैक प्लान किया एंड अफगान Taliban की उसको बहुत ज़्यादा हेल्प थी। अलकायदा ने उसको बिल्कुल एक्सेप्ट भी किया था। तो it is where the US invaded Afghanistan and the post 9/11 history begins from here. Post 9/11 history को समझने के लिए जो पहला हमारे पास पीरियड है वो है जॉर्ज डब्ल्यू बुश का। जॉर्ज डब्ल्यू बुश प्रेसिडेंट थे यूएस के जिस वक्त ये अटैक हुआ, and he was the attending the ceremony in school when he was informed that, uh, enemies have attacked the US trade centers and, uh, uh, the number of people have been killed. So He took strict measures when he came to knew that Afghan Taliban are indirectly involved and Al-Qaeda has assumed the uh, responsibility of attack. So he took strict steps. He said we do we do not negotiate with terrorists and become more offensive in Afghanistan. बिल्कुल बना Afghanistan में उसने फोर्सेस को छोड़ा और जो नेट नेटो की फोर्सेस हैं वहां से हेल्प ली। तो he determined to defeat Taliban in Afghanistan. कहीं हद तक उसने कर भी लिया था। He failed to diminish Afghan Taliban forever, but W George W Bush के टाइम पीरियड में Afghanistan में एक न्यू कॉन्स्टिट्यूशन आया, Afghanistan में एक न्यू गवर्नमेंट आई और ये जो है ना जितनी भी प्रोग्रेस थी ये जॉर्ज डब्ल्यू बुश के टाइम पीरियड में आई थी। अच्छा, अब अब हम आते हैं ओबामा के टाइम पीरियड पे ना। ओबामा ने 2009 से दो टर्म्स, 2009 से 2013, 2013 से 2017, दो टर्म्स जो है ना रूल किया था या प्रेसिडेंट रहे थे यूएस के। तो first he adopted the same approach of Obama, then he became bit consultative और एंड उन्होंने डिसाइड किया कि हम जो है ना कंसल्टेशंस पे जाते हैं इशू इशू को रिजॉल्व करने के लिए। ठीक है जी। पहले ओबामा ने क्या किया, तीन हजार additional thirty thousand additional troops send किए Afghanistan में और उसके साथ साथ उसने यह भी कहा कि हम कंसल्टेशंस नेगोशिएशंस भी कर, कर सकते हैं। तो he adopted carrot and stick approach. ठीक है जी। और उसने एक क्वाड्रिलेटरल कोऑर्डिनेशन ग्रुप भी कायम किया जो बेसिकली दोहा में था और पीस पीस टॉक्स के लिए था, लेकिन ओबामा के पीरियड में कोई पीस टॉक्स स्टार्ट नहीं हुए थे। तो ये भी एक थोड़ा सा अच्छा पीरियड था इशू रिजॉल्व करने के लिए, लेकिन ओबामा ने भी सेम अप्रोच अडॉप्ट की थी जॉर्ज डब्ल्यू बुश वाली। डोनाल्ड ट्रंप का ये मिशन था कि हम इस इशू को रिजॉल्व करेंगे। तो पहले तो उसने थोड़ा हार्ड पॉलिटिक्स दिखाई, लेकिन बाद में उन्होंने एक special representative for Afghan talks अपना नॉमिनेट किया था। ज़लमे खलीलज़ाद बहुत फेमस रहे उस टाइम में, और उन्होंने सक्सेसफुली अफगान Taliban के साथ टॉक्स स्टार्ट कर दी, जिसको हम कहते हैं ना Afghanistan peace process. तो उसके वेरियस टर्म्स एंड कंडीशंस थे। ट्रम्प के लास्ट पीरियड ट्रम्प के पीरियड के लास्ट टाइम में ये एग्रीमेंट हो गया था and US had promised that it would take its forces out of Afghanistan slowly and gradually in phased manner. और अफगान Taliban ने भी कहा था कि हम जो है ना Afghanistan में एक स्टेबल गवर्नमेंट लेकर आएंगे और Afghanistan में लोगों की विशेज़, लोगों के जो राय हैं उनको हम रिस्पेक्ट देंगे, ह्यूमन राइट्स का ख्याल करेंगे और जितने भी गिव एंड टेक्स उन्होंने कर लिए थे।
अच्छा, Pakistan ना इस कंप्लीट पीस प्रोसेस में एक की स्टेक होल्डर रहा है। Pakistan में कुछ चीज़ों पे कभी कंप्रोमाइज़ नहीं किया। फॉर एग्जांपल स्टेट लेवल पे Pakistan ने कहा कि पार्टनर फॉर पीस ही हम हम कन्फ्लिक्ट में हिस्सा नहीं लेंगे, we are partner for peace only. और Pakistan ने मिलिट्री टेक ओवर को डिस्करेज किया था Afghanistan में, और Pakistan ने कहा था कोई भी Afghanistan में गवर्नमेंट आ जाए हम एक्सेप्ट करेंगे। और Pakistan ने कहा था कि अफगान लेड सॉल्यूशन होना चाहिए अफगान इश्यूज का, ठीक है जी। और उन्होंने कहा था कि Pakistan ने कहा, Pakistan के प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि further military action in Afghanistan is futile. तो Pakistan का एक प्रिंसिपल स्टांस रहा है Afghanistan में रिगार्डिंग द पीस प्रोसेस। जिसी तरह यूएस नेटो अलाइज Afghanistan पे इस वार के इम्पैक्ट्स आए हैं, उसी तरह Pakistan पे भी इम्पैक्ट्स आए हैं। Pakistan ने अफगान वार में मोर देन 70,000 पाकिस्तानीज को लूज लूज किया है। 70,000 Pakistanis have embraced have embraced martyrdom in Afghanistan due to due, due to this. Pakistan की इकोनॉमी को 150 बिलियन डॉलर्स का लॉस हुआ है। यूएस ने तो हमें सिर्फ 20 बिलियन डॉलर दिए थे, हमने लूज तो 150 बिलियन डॉलर कर, कर लिए हैं। खैबर पख्तूनख्वा में केपीके में 500 पाकिस्तानी पुलिसमैन वर मार्टियर्ड और बेतहाशा डिस्प्लेसमेंट हुई है लोगों की। तो Pakistan is equally sharing the losses and sharing the impacts of Afghan war. दूसरा, Pakistan में अभी भी three million plus plus Afghan refugees हैं, ठीक है जी। और ये जो कंप्लीट बेल्ट है ये अभी भी हॉरर और टेरर से रिकवर नहीं हुआ। और Afghanistan की क्राइसिस की वजह से क्लाशनकोव कल्चर वगैरह या वेपन्स कल्चर वगैरह Pakistan में इंपोर्ट हुआ है, ठीक है जी। हमारा export import system completely disturb हुआ है और refugee issue is completely standing is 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 a sword of terror for us. तो Pakistan ने तो बहुत ज्यादा बियर किया है ना। Pakistan is still scared of Afghanistan issue. Even जो पोस्ट यूएस विथड्रॉवल है उसके बाद भी Pakistan पे इम्पैक्ट्स पड़े हैं। मिसाल के तौर पे हमारा जो Afghanistan और हमारा जो बायलैटरल ट्रेड है वो बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो गया है और जो Afghanistan में इनसिक्योरिटी है वो स्पिल ओवर हुई है Pakistan में। हमारे एफडीआई फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कम हुई है और रिफ्यूजीज और ज़्यादा बढ़े हैं। तो अब Taliban हुकूमत के आने से भी हमारे पास इनस्टेबिलिटी आई है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पूछा भी जाता है कि रीजंस क्या थे Afghanistan Afghan peace process की फेल्यूर के। What were the main reasons behind it? सबसे पहले तो Afghanistan में वायोलेंस इंक्रीज हो गई थी, लोगों में एक रेवोल्यूशन आया, यूएस की एडमिनिस्ट्रेशन में चेंजेस हुई, तो कुछ चीज़ों पे बाइडन नहीं खड़े हो रहे थे, और दूसरा रीजनल एक्टर्स जो हैं उनका भी एक इन्फ्लुएंस रहा है। For example India, India had anti Taliban narrative, जिसकी वजह से ये थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस हुई है। सिमिलरली जो एलिमेंट्स इन Afghanistan government थे ना, certain ministers, they were also not true to its cabinet. Some had uh, anti-state and anti-people opinions, and some were true to India, um, and and they told on media and they told on their social media accounts. ठीक है जी। और बाकी जो रीजनल एक्टर्स के रोल हैं उसके साथ यूएस ने Afghanistan को बॉन एग्रीमेंट में, बॉन एग्रीमेंट जो हुआ था उसमें इग्नोर भी किया था। तो ये जितने भी फैक्टर्स हैं ना, ये मिलके Afghan peace process को फेल करते हैं। उन्होंने फेल किया, हमने विटनेस किया है। ठीक है जी। एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि इतना जल्दी, इतना जल्दी Afghanistan में कैसे गवर्नमेंट गिर गई, हालांकि यूएस ने इतना ज्यादा ट्रेन किया था। तो यूएस की मिसकैलकुलेशंस थी, तीन थ्री मिसकैलकुलेशंस हेनरी किसिंजर ने कहा था। क्या कहा था कि time will and trust, time will and trust, ये तीन ऐसे फैक्टर्स हैं जो यूएस ने मिसकैलकुलेट किए थे। और Afghanistan की फोर्सेस जो थी उन्होंने न, वो नंबर में तो ज्यादा थी Taliban से, लेकिन पावर एंड करेज में नहीं थे। ठीक है जी। और यूएस फोर्सेस का रोल जो है वो just limiting towards the training, advising and supporting था, उससे आगे कुछ भी नहीं था। और आर्म्ड रेजिस्टेंस कोई भी नहीं हुई अफगान Taliban के खिलाफ, और US was itself criticized at home. ये डिफरेंट फैक्टर्स थे जिन्होंने Afghanistan की गवर्नमेंट को कोलैप्स करने में हेल्प की, हेल्प ही कह सकते हैं, और Afghanistan की गवर्नमेंट गिर गई, Taliban ने टेक ओवर कर लिया। अब ये भी एक इंपॉर्टेंट, बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्टिनेंट क्वेश्चन में पूछा जाता है कि अब के Taliban, Taliban 2.0 यानी 2021 के बाद वाले Taliban के क्या इश्यूज हैं। तो उसमें कुछ इंटरनल इश्यूज हैं और कुछ एक्सटर्नल इश्यूज हैं, जिसमें टीटीपी एक बहुत बड़ा इशू है, ईस्ट तुर्कमेनिस्तान इस्लामिक मूवमेंट ईटीआईएम जो चाइनीज मुस्लिम्स की हेल्प करती है, एलिजिडली हेल्प करती है, वो कहते हैं कि वो इश्यूज हैं उनके पास और हम उनकी हेल्प करेंगे, लिबरेट करेंगे। तो ये जो है ये इंटरनल इश्यूज है अफगान Taliban के लिए। पंजशीर वैली जो है जिसमें एंटी Taliban स्टांस है, वो भी एक बड़ा इशू है। इकोनॉमिक फॉल आउट हो रहा है, आइडेंटिटी के इश्यूज हैं, वो वो भी हमने हम देखते हैं थोड़ा आगे। गवर्नेंस के इश्यूज हैं, ह्यूमन राइट्स के इश्यूज हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल कैपेसिटी नहीं है, ये सारे इश्यूज हैं आज के अफगान Taliban की। ठीक है जी, अब Pakistan ने सब में क्या करना है? Pakistan ने सबसे पहले तो बॉर्डर फेंसेस को, फेंसिंग को प्रायोरिटाइज करना है और Pakistan ने अलार्म करना है इंटरनेशनल बॉडीज को on the refugee refugee crisis. और Pakistan अगर एक एक्सटेंसिव एफर्ट करे तो रीजनल इकोनॉमिक प्रोग्राम लेकर आ सकती है। ठीक है जी, मोस्ट इंपॉर्टेंटली Pakistan को इंटरनेशनल ग्लोबल स्टांस लेना चाहिए on the recognition of Afghan government. तो ये हमने कंप्लीट डायमेंशन देख ली है Afghanistan गवर्नमेंट के। इंशाअल्लाह we will coming up with another topic. Thank you.